ETABS training का ये हमारा थर्ड लेक्चर है और इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे कि अगर आपका ग्रिड बन चुका है तो उस ग्रिड में आप कैसे एडिट कर सकते हैं बिना Project को क्लोज किए हुए। सेकेंड हम डिस्कस करेंगे कि अभी तक जो आप ग्रिड बनाते हैं तो कस्टम जो ग्रिड डाटा आप यूज करते हैं उसके अंदर आप क्या कर सकते हैं, आप डाटा को एज पोजीशन डिस्प्ले करा सकते हैं। लेकिन अब हम देखेंगे इस वीडियो में कि हम कैसे उसको स्पेसिंग के साथ जो है डिस्प्ले करा सकते हैं। इस लेक्चर का हमारा जो थर्ड टॉपिक है वो है कि एक प्लान, एक छोटा सा हम एक प्लान यहां पर लेंगे और उस प्लान के अकॉर्डिंग हम ग्रिड को कैसे क्रिएट करते हैं, कैसे हम जज करते हैं कि हमें कितनी ग्रिड लाइंस वहां पर क्रिएट करनी होंगी, तो ये आज हम इस थर्ड लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो जो हमारा आज पहला टॉपिक है वो ये है कि अगर हमारा जो ग्रिड बन चुका है अब उस ग्रिड में हम कैसे एडिट करेंगे। तो पहले मैं एक ग्रिड बना लेता हूं डिफॉल्ट वैल्यू रखते हुए। तो हम चलते हैं न्यू मॉडल पे। न्यू मॉडल पर मैंने क्लिक किया तो मैंने यहां से जो थर्ड टाइप है आपके यूनिट का, यूनिट सिस्टम का, तो मैंने उसको सेलेक्ट किया। Then सारी वैल्यूज यहां पर रखते हुए मैंने इसको ओके कर दिया। ओके करने के बाद में यहाँ पर देखिए आपके सामने फिर वही एक डाटा ओपन है कि आप यूनिफॉर्म रखना चाहते हैं कि कस्टम ग्रिड डाटा रखना चाहते हैं। सेकंड ब्लॉक है आपका कि स्टोरी डाटा आपको क्या रखना है, कस्टमली भी आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने अभी डिफॉल्ट रखते हुए मैंने ओके कर दिया, क्योंकि जो यहाँ पर आपका ये ग्रिड बन चुका है इस ग्रिड में हमें एडिट करना है बिना Project क्लोज किए हुए। तो कैसे करेंगे देखिए, मैं थोड़ा सा इसको जूम कर देता हूं। यहां पर एक ऑप्शन है आपका मेन्यू बार में सेकंड एडिट, यानी फाइल के बराबर में जो आपको एक एडिट ऑप्शन दिख रहा है, यहां से हम लोग क्या कर सकते हैं, आपका जो Project है वो बन चुका है और उस बने हुए Project में आपको अगर कुछ भी एडिट करना है, कुछ भी एडिट करना है तो उससे रिलेटेड सारी कमांड आपको यहां पर सेकंड ऑप्शन में मिलेंगी एडिट के टैब में। तो जब आप एडिट पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद यहां पर देखिए ये बहुत सारे ऑप्शंस आपको यहां पर दिख जाएंगे, जैसे जो आपने वर्क अभी तक किया है तो रिड्यू कैसे, रिड्यू कैसे करना है, अंडू कैसे करना है, किसी Project में जो आपने जो Project डेवलप कर चुके हैं उसमें से कुछ पोर्शन आपको कट करना है, कॉपी करना है, फिर उसको पेस्ट करना है, तो ये सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर एडिट वाले मिल जाएंगे। तो यहां से अभी हमको क्या देखना है, यहाँ पर एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है edit story and grid system, यानी आपका जो स्टोरी और ग्रिड सिस्टम है उन दोनों को आप यहां से एडिट कर सकते हैं। तो मैंने यहां पर इस ऑप्शन पर क्लिक कर दिया। इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहां पर देखिएगा एक ब्लॉक आपको यहां पर दिखाई दे रहा है। जो सबसे पहला ब्लॉक है वो है स्टोरी डाटा, यानी यहां से जो ये आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है यहां से आप जो स्टोरी डाटा है उसको एडिट करा सकते हैं। सेकंड जो इसका पार्ट है स्टेप का वो है ग्रिड सिस्टम। ग्रिड सिस्टम मतलब कि जो आपने यहां पर ग्रिड बनाया है यानी एक्स डायरेक्शन और वाई डायरेक्शन, उसको आप यहां से एडिट कर सकते हैं। तो अभी हम सेकंड वाले ऑप्शन को पहले समझते हैं कि सेकंड वाले ऑप्शन पर हम कैसे एडिट करेंगे, क्योंकि इसी से रिलेटेड हमारा दूसरा टॉपिक भी है, तो हम इसको पहले समझते हैं।
मैंने इसको रफ कर दिया। देन अब यहां पर देखिएगा बहुत सारे ऑप्शन है आपके। आ, सबसे पहला ऑप्शन है आपका add new grid system. Add new grid system का मतलब कि एक ग्रिड सिस्टम आपका ऑलरेडी बना हुआ है। देखिए यहां पर एक जीवन आपको जो दिखाई दे रहा है नाम, ये आपका जो ग्रिड सिस्टम है ये पहले बना हुआ है आपका। अब आपको क्या करना है कि एक नया ग्रिड अगर आपको बनाना है तो आप इस ऑप्शन का यूज करेंगे। तो अगर इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो क्या होगा, जब आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो एक पूरा आपके सामने कस्टम ग्रिड डाटा ओपन हो जाएगा, जहां से आप एक्स की वैल्यू और वाई की वैल्यू, यानी एक्स डायरेक्शन में जो ग्रिड की लाइंस हैं उनकी वैल्यू, उनके बीच की स्पेसिंग, वाई डायरेक्शन में आपकी जो ग्रिड लाइन है उनकी वैल्यू और उनकी स्पेसिंग आप यहाँ पे चेंज देके एक नया ग्रिड बना सकते हैं। सेकेंड ऑप्शन है आपका modify and show grid system, यानी जो ऑलरेडी आपका ग्रिड बना हुआ है उसमें अगर आपको चेंज करना है तो आप सेकेंड ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। थर्ड ऑप्शन पर चलते हैं। थर्ड ऑप्शन है आपका डिलीट ग्रिड सिस्टम, यानी जो ऑलरेडी आपका बना हुआ है ग्रिड, जैसे ये जी वन है, अगर इसके बाद और भी आप अगर ग्रिड बना देते हैं तो अगर आपको किसी ग्रिड को डिलीट करना है तो आप थर्ड उसको सेलेक्ट करने के बाद आप थर्ड ऑप्शन को टिक कर देंगे, तो जो आप ग्रिड बना चुके हैं उसको डिलीट यहां से किया जा सकता है। अगले ऑप्शन पर चलते हैं हम, copy existing grid system. Copy मतलब कि जो ऑलरेडी आपने ग्रिड बनाया है अगर उसको कॉपी करके आपको पेस्ट करना है, यानी एक डुप्लीकेट क्रिएट करना है आपको ग्रिड, तो आप इस ऑप्शन का यूज करेंगे। और जो नेक्स्ट दोनों ऑप्शन है वो है आपके डॉट डीडब्ल्यूजी या डॉट डीएक्सएफ फाइल फॉर्मेट के लिए। जैसे आपका ऑटोकैड सॉफ्टवेयर होता है, ऑटोकैड सॉफ्टवेयर का जो फाइल फॉर्मेट है वो क्या है, dot DWG and dot DXF. तो उस फाइल को आप इसके अंदर इंपोर्ट करा सकते हैं। तो इसको भी हम बाद में देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर्स में। तो हम सबसे पहले अभी डिस्कस कर रहे हैं कि आपका जो ऑलरेडी ग्रिड बना हुआ है आप उस बने हुए ग्रिड को कैसे चेंज कर सकते हैं। ओके, तो हम अब इस पर देखिए क्लिक करने जा रहे हैं, modify and show grid system. मैंने इस पर क्लिक कर दिया। विंडो को थोड़ा छोटा करके मैं दिखा देता हूं। अब ये जो विंडो आपको यहां पर दिखाई दे रही है ये वही वाली विंडो है जहां से आप कस्टम ग्रिड डाटा जो है एडिट करते हैं। कस्टम ग्रिड डाटा जब आप एडिट करेंगे तो आप उसमें दो चीजें एडिट करते हैं। क्या करते हैं, एक तो X grid data value edit करते हैं और एक वाई ग्रिड डाटा आप एडिट करते हैं। तो एक्स ग्रिड डाटा जो है उसको हम यहां पर देखने की कोशिश करते हैं। यहां पर देखिए ए बी सी डी चार आपकी ग्रिड आईडी है और यहां पर देखिए आपको क्या दिखाई दे रहा है, ऑर्डिनेट की वैल्यू। ऑर्डिनेट मतलब जो आपका ए ग्रिड है वो आपका कितने पर है, जीरो पर। तो यहां पर देखिए इसमें मैं आपको दिखा दे रहा हूं, जो ए है आपका इसकी पोजीशन है जीरो। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, अगला जो है ग्रिड आईडी वो क्या है, बी, और ये जो प्लेस है इसकी पोजीशन है वो है एट मीटर। तो एट मीटर मतलब ये यहां पे ये इसकी पोजीशन हो गई। उसके बाद अगर हम बात करें सी की, तो सी जो आपका ग्रिड है यानी जो ग्रिड लाइन है, सी आईडी जो है, सी जो एड्रेस है या सी लेबल जो है उसकी पोजीशन है 16 मीटर। तो मैंने यहां पर 16 लिख दिया।
अब अगर हम बात करें फोर्थ की तो डी की, तो डी की जो पोजीशन है वो है 24, तो डी की पोजीशन हो गई 24। यहां पर ऑर्डिनेट, ऑर्डिनेट को सिंपल आप कुछ इस तरीके से समझ सकते हैं कि हम इसको यहां पर एक नाम दे दे रहे हैं पोजीशन। सिंपल आप एक लाइन नाम से समझ सकते हैं पोजीशन, यानी जो आपकी ग्रिड आईडी है, यानी जो आपकी ग्रिड लाइन है वो किस पोजीशन पर है। तो यहां पर ए की पोजीशन 0 बता दी गई है आपको, बी की पोजीशन 8 है, सी की पोजीशन 16 है और डी की पोजीशन 24 है। तो यहां से एक काम करते हैं, हम इसको पहले रफ करते हैं आगे समझने से पहले। ओके, अब यहां पर आपको क्या करना है, अगर मैं आपसे ये पूछूं कि आप मुझे ये बत, ये बताइए कि ए और बी के बीच में कितनी डिस्टेंस है, तो आप क्या करोगे, जो बी की पोजीशन है उसमें से ए की पोजीशन को माइनस कर दोगे और तब मुझे बताओगे कि इनके बीच में जो स्पेसिंग है वो 8 है। उसके बाद मैंने आपसे पूछा कि आप ये बताएं कि बी और सी के बीच में कितनी स्पेसिंग है, तो आप सी के जो पोजीशन है 16 उसमें से जो बी की पोजीशन है 8 उसको माइनस करोगे और फिर मुझे बताओगे कि इसके बीच में 8 डिस्टेंस है। अब मैं आपसे पूछ रहा हूं कि सी और डी के बीच में कितनी स्पेसिंग है, तो आप क्या करोगे, डी की जो पोजीशन है 24 उसमें से माइनस करोगे 16 जो सी की पोजीशन है, और फिर मुझे बताओगे आप कि 8 का यहां पर डिफरेंस है, यानी जो आपकी स्पेसिंग है वो है 8 मीटर। तो इस तरीके से आप पोजीशन का यूज करते हैं। अब हम चलते हैं सेकंड ऑप्शन पे, और सेकंड ऑप्शन है हमारा display grid data as spacing. तो इसमें क्या, क्या होगा देखिए, वो देखते हैं हम। पहले यहां से हम इसको रफ कर देते हैं। अब सेकंड ऑप्शन पे आते हैं हम, स्पेसिंग। स्पेसिंग का क्या मतलब है देखिए, पहले एक काम करता हूं मैं कि अभी ये जो फर्स्ट ऑप्शन आपका चेक है, मैं आप सेकंड ऑप्शन को चेक कर देता हूं अब। तो सेकंड ऑप्शन को चेक करते ही देखिए यहां पर सारे ऑप्शंस बदल गए। देखिए आप ध्यान से दीजिएगा, मैं क्लिक कर रहा हूं, ये 0 8 16 24 है। मैंने सेकंड ऑप्शन को क्लिक किया तो यहां पर 8 8 8 और 0, यानी जो बीच में जो स्पेसिंग आ रही थी वो कितनी आ रही थी, 8 की आ रही थी। तो अब इसको समझते हैं हम। देखिए अब यहां पर इस ये जो स्पेसिंग आई है इसका क्या मतलब है कि ए एंड बी के बीच की जो स्पेसिंग है वो है 8, बी और सी के बीच की जो स्पेसिंग है वो है ये वाली 8, और सी और डी के बीच में जो स्पेसिंग है वो ये वैल्यू है, ये भी 8 है आपकी। और D to D distance, D to D distance आपकी कितनी हो जाएगी, 0 हो जाएगी। तो ये बात समझ में आ गई। मैं एक बार फिर रिपीट कर रहा हूं, ध्यान से समझिए कि जो ए और बी है उसके बीच में जो स्पेस है वो आपकी ये रही 8, बी और सी के बीच में जो डिफरेंसेस है वो है आपका 8, वो ये वैल्यू है। सी और डी के बीच में जो स्पेसिंग है वो आपकी ये वैल्यू है 8, और डी टू डी डिस्टेंस आपकी कितनी होगी, 0। तो ये आपका यहां पर जो सेकंड ऑप्शन है display grid data as spacing, वो इस तरीके से यहां पर स्पेस जो है वो रिप्रेजेंट करता है। अब मैं इसको एक बार रफ कर देता हूं। अब यही सेम चीज हम जो है सेकंड ऑप्शन में समझते हैं। वाई डायरेक्शन में क्या होता है देखिए, मैंने अभी यहाँ से पोजीशन को टिक किया हुआ है ऑर्डिनेट्स को, तो यहाँ पर देखिए इनकी पोजीशन क्या है, 0, 8, 16 और 24। सेम मैंने यहाँ पर क्या किया, अच्छा एक काम करते हैं कि यहाँ पर मैं एक ग्रिड डाटा और ऐड कर देता हूं, ऐड, ठीक है, और यहाँ पर हम इसको रफ कर देते हैं। अब समझते हैं, देखिए यहां पर देखिए क्या है, यहां पर आपके 1 2 3 4 5, यहां पर आपके वाई डायरेक्शन में ग्रिड में कितनी लाइन है, आपके जो 5 ग्रिड लाइन है, आ, यहाँ पे 5 ग्रिड लाइन आपने ऐड की हुई है। पहले जो है उसकी पोजीशन कितनी है, 0 पर, दूसरे की पोजीशन 8 पर है, थर्ड पोजीशन 16 है, फोर्थ पोजीशन 24 है और फिफ्थ पोजीशन आपकी 32 है। अब हमें क्या करना है, अब हमें एज अ स्पेसिंग इसको देखना है, तो हम इसको रफ कर रहे हैं। देखिए अब मैं यहां से क्या करूंगा, स्पेसिंग को चूज कर लेता हूं। मैं मैंने यहां से जो सेकंड ऑप्शन है आपका एज अ स्पेस, तो मैंने इसको टिक कर लिया। और अब मैंने यहां पर समझने की कोशिश की, देखिए जो फर्स्ट और सेकंड ग्रेड है इसके बीच की स्पेसिंग कितनी है, 8 मीटर। तो यानी आपका जो ये गैपिंग है, ये वाली जो गैपिंग है वो हो गई आपकी 8। उसके बाद में जो सेकंड और थर्ड है इसके बीच में जो गैप है वो है आपका 8 मीटर, तो ये आपका 8 मीटर हो गया। उसके बाद में थर्ड और फोर्थ के बीच में अगर आप स्पेस देखेंगे तो वो है आपका 8, तो ये आपका 8 हो गया। अगेन फोर्थ एंड फिफ्थ के बीच में देखेंगे तो आपकी वैल्यू ये है 8। आप इसको बाद में चेंज भी कर सकते हैं स्पेसिंग की तरह, तो मैंने 8 कर दिया यहाँ पर। और अब अगर आप देखेंगे फिफ्थ टू फिफ्थ आपकी जो यानी 5 जो नंबर की ग्रिड है आपकी लाइन, 5 नंबर की ग्रिड लाइन यानी फिफ्थ टू फिफ्थ डिफरेंस आपका कितना है, 0 मीटर। तो ये है आपकी पोजीशन यहां पर 0। तो इस तरीके से जो ये स्पेसिंग है हम उसको शो करते हैं और ये बहुत यूजफुल पॉइंट है। अगर आप कोई प्लान क्रिएट करना चाहते हैं ETABS में तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है ये कि आप स्पेसिंग के थ्रू जो है वो प्लान क्रिएट कर सकते हैं। अगर आईडी की बात करेंगे, पोजीशन की बात करेंगे तो फिर उसमें थोड़ी कैलकुलेशन ज्यादा करनी पड़ती है अगर पोजीशन की हम बात कर रहे हैं तो। लेकिन अगर आप स्पेसिंग की बात करें तो बहुत इजीली आप ग्रिड को डिफरेंस, जो ग्रिड के बीच की डिस्टेंस है उनको लेके हुए आप इसको बना सकते हैं। तो अब हम तीसरे पॉइंट पर अपना चलते हैं। देखिए दो पॉइंट मेरे कवर हो गए कि पहला मैंने आपको क्या बताया कि अगर आपके पास में ग्रिड ऑलरेडी बना हुआ है तो आप उसको कैसे चेंज कर सकते हैं, और दूसरा मैंने बताया कि जो ग्रिड है उसको एज अ स्पेसिंग कैसे रिप्रेजेंट किया जा सकता है। तो लेकिन अभी ये जो मेरा जो पहला टॉपिक था वो कंप्लीट नहीं हुआ, क्योंकि मैंने अभी आपको क्या बताया है, मैंने आपको केवल इतना बताया है कि आपके पास में जो ग्रिड है उसमें एक्स और वाई कैसे डाटा आप एडिट कर सकते हैं। अब हम चलते हैं कि अगर आपको स्टोरी एडिट करनी है देन आप क्या करेंगे। तो मैं इसको एक बार जूम आउट करके रफ कर देता हूं और उसके बाद हम जो है ग्रिड डाटा में चलेंगे, तो इसको रफ कर देते हैं। ओके, अब इसको हम ओके कर देते हैं यहां से, हमारा इतना डाटा काफी था। अब हम अपने फर्स्ट ऑप्शन पे चलते हैं, जो फर्स्ट ऑप्शन है आपका स्टोरी डाटा। इसको अगर आपको एडिट करना है तो आप इसको कैसे करेंगे, देखिए यहां पर आपको सिंपल दिखाई दे रहा है कि आपका स्टोरी नंबर 4, 3, 2, 1 और बेस लाइन, ये आपका जो है वहां पर ग्रिड बना हुआ है। और ये डिफॉल्ट था, मैंने कुछ चेंज नहीं किया था, सिंपल मैंने ओके कर दिया था, तो ये जो डिफॉल्ट वैल्यू थी वो आपकी यहाँ पर बन चुकी है। मैंने आपको बताया भी था कि अगर आपको और जो स्टोरी डाटा है अगर वो ऐड करना है आपका सिंपल स्टोरी डाटा, तो वहां पर 4 नंबर ऑफ जो है स्टोरीज थी आपकी, और जो आपकी जो बॉटम जो आपके बेस था वो था 3 मीटर, और उसके बाद में जितनी भी ऑर्डिनेट स्टोरीज थी वो सारी वैल्यूज आपकी कितनी थी, 3 मीटर हो गई थी। तो अब इसको हम एडिट करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, देखिए यहां एक सामने आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है modify and show storey data, यानी जो स्टोरी डाटा है उसको आप या तो मॉडिफाई करना चाहते हैं या शो करना चाहते हैं, देन आप यहां पर क्लिक करेंगे। तो मैंने यहां पर क्लिक कर दिया। अब क्लिक करने के बाद देखिए, अभी इससे पहले जब आप एक्स और वाई का जो ग्रिड डाटा था वो जब आप एडिट कर रहे थे तो किसमें आ गए थे, तो आप कस्टम ग्रिड डाटा में आ गए थे। अब यहां पर हम कस्टम स्टोरेज डाटा में आ जाएंगे, यानी आपको जो डिफरेंसेस है, जो स्पेसिंग है आपके फ्लोर्स की, वो आप यहां पर चेंज कर सकते हैं। ठीक है, तो कैसे चेंज करेंगे देखिए, अभी मैंने जो लास्ट लेक्चर था उसमें आपको डिस्कस किया था मैंने कि स्टोरी 1, स्टोरी 2, 3, 4 के बाद में अगर आपको एक स्टोरी और ऐड करनी है तो आप वहां पर कैसे करेंगे, ये मैंने डिस्कस किया था। और उसमें जो फर्स्ट जो आपका पॉइंट था कि आपको एक अलग से स्टोरी क्रिएट करनी है, ये हमने देखा था। आज हम उसका सेकंड पॉइंट देखेंगे इस लेक्चर में। तो देखिए कैसे करना है हमें, यहाँ पे यहाँ पे आपका देखिए स्टोरी नंबर 4 है और जो टोटल यहाँ पे एलिवेशन हाइट है वो है 12। ठीक है, अभी मैंने काम किया यहाँ पर कि इसको हम जो 3 मीटर की हाइट है इसको कर देते हैं 6 मीटर हाइट। मैंने 6 लिखा और एंटर का जो बटन है वो मैंने प्रेस कर दिया। यानी इसका मतलब ये हो गया कि जो स्टोरी नंबर 4 है उसकी जो हाइट है वो 6 मीटर हो गई है, और जो एलिवेशन जो आपकी वैल्यू है, एलिवेशन की जो हाइट है वो आपकी टोटल कितनी हो गई है, 15 मीटर हो गई है। अब आपको क्या करना है, देखिए ये आपने अपने से नहीं किया, ये आपसे गलती से हो गया। मान लीजिए कि आप ग्रिड बना रहे थे और गलती से ग्रिड की जो हाइट थी वो आपसे 6 जो है 6 मीटर जो है वहां पर एंटर हो गई। अब जो ग्रिड बन चुका है, अब उसमें आपके सामने ये ऑप्शन है, आपको करना क्या था, आपकी कंडीशन में बता देता हूं। आपको करना यह था कि आपको 5 वहां पर जो स्टोरी थी वो 5 ऐड करनी थी। ठीक है, 5 वहां पर स्टोरी आपको ऐड करनी थी और सबकी हाइट आपको 3 3 मीटर रखनी थी। लेकिन गलती आपसे क्या हुई कि आपने 4 स्टोरी केवल रखी और जो फोर्थ स्टोरी है उसकी हाइट आपने कितनी रख दी, यहां पर 6 मीटर आपने डिफाइन कर दी।
तो अब आपको अपनी गलती को सही करना है, यानी आपको क्या करना है कि आपकी जो एलिवेशन हाइट है वो 15 ही रहे, यानी 15 ही रहे, और जो एक स्टोरी है इसमें वो भी ऐड हो जाए। तो स्टोरी जो ऐड करेंगे उसकी हाइट कितनी रखेगी आप, 3 मीटर रखेंगे। यानी इसका मतलब ये कह सकते हैं कि यहां पर थोड़ा सा हम इसको एक्सप्लेन कर लेते हैं पहले। देखो ये आपका बेस है, इसको मैं बेस लिख देता हूं। उसके बाद में ये आपका देखिए फर्स्ट स्टोरी हो गया, ये सेकंड स्टोरी हो गया, ये थर्ड स्टोरी हो गया आपका, और ये आपका जो है क्या हो गया, ये फोर्थ स्टोरी हो गया। इसको थोड़ा सा हम ज्यादा बना लेते हैं क्योंकि ये हमारा जो फोर्थ स्टोरी है एक्चुअली ये इसकी हाइट हमारी जो है वो 6 मीटर है, तो मैंने यहां रख लिया इसको। अब देखिए यहाँ पर जो ये फर्स्ट स्टोरी है इसकी हाइट कितनी है, 3 मीटर, तो देखिए ये हमारी 3 मीटर हो गई। यहाँ पर सेकंड स्टोरी की हाइट 3 मीटर है तो मैंने यहाँ पर 3 लिख दिया। अगेन आपकी जो थर्ड स्टोरी है उसकी हाइट आपकी 3 है तो मैंने यहाँ पर 3 लिख दिया। और अब जो फोर्थ स्टोरी है इसकी हाइट आपकी 6, ये आपसे गलती से 6 हो गया। अब आपको क्या करना है, एक स्टोरी यहां पर ऐड करनी है और कितने मीटर हाइट पर ऐड करनी है, यानी आपकी जो ये 0 1 2 3 और ये 4, तो आपको थर्ड से 3 मीटर ऊपर एक स्टोरी आपको ऐड करनी है। तो अगर मैं ये कहूं आपसे कि जो ये स्टोरी आप ऐड कर रहे हैं यहां पर, इसकी टोटल हाइट कितनी है बेस से, तो ये टोटल हाइट जब आप ऐड करके मुझे बताओगे तो ये टोटल हाइट आपकी हो जाएगी 3 metre, 3 metre and 3 metre, 9 metre, और प्लस जो ये 3 मीटर आपका हुआ, यानी टोटल कितना हो गया 12 मीटर। यानी जो नई स्टोरी आपकी ऐड होगी वो कितने पर होगी, 12 मीटर पर होगी। तो 12 मीटर पर कैसे हम ऐड करेंगे, देखिए अब आप यहां पर क्या करेंगे, मैं यहां पर राइट क्लिक कर रहा हूं। राइट क्लिक करने के बाद यहां पे जो Edit Story का ऑप्शन आता है, तो सेकंड ऑप्शन है यहां पर कीप एग्जिस्टिंग स्टोरी एलिवेशन, यानी जो आपका एलिवेशन है उसकी हाइट आपको सेम रखनी है और उसको सेम रखते हुए आप क्या करना चाहते हैं, एक स्टोरी को ऐड करना चाहते हैं। तो मैंने इसको सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद अब मुझसे यहाँ पे पूछा जा रहा है एलिवेशन ऑफ एडिट स्टोरी, यानी जो आप स्टोरी एडिट करना चाह रहे हैं, जो ऐड कर रहे हैं आप स्टोरी, उसका जो एलिवेशन हाइट है वो कितनी है। तो एलिवेशन हाइट मैंने कितनी बताई थी, 12, तो देखिए अभी यहाँ पर 12 ही है। ये इसलिए यहाँ पर 12 आ रही है कि जो स्टोरी आप बीच में ब्रेक करते हैं तो यहाँ पर आपका बाय डिफॉल्ट उसकी हाफ हाफ वैल्यू लेता है। इसके बाद हम एक एग्जांपल और लेंगे जिसमें आपको मैं ये चेंज करके दिखाऊंगा। तो अभी यहाँ पर 12 है तो मैंने ओके कर दिया। अब आप देखिए यहाँ पर देख सकते हैं कि जो आपकी न्यू स्टोरी, अब देखिए जो न्यू स्टोरी ऐड होगी उसका नाम नेक्स्ट आएगा, यानी स्टोरी नंबर 5 लिखा हुआ है। बाद में आप चाहें तो उसके नाम को चेंज कर सक, कर सकते हैं, लेकिन अभी स्टोरी नंबर 5 यहाँ पर ऐड हुई है। हाइट कितनी है इसकी, 3 मीटर, यानी देखिए ये 5 नंबर की जो यहाँ पर ऐड हुई है इसकी हाइट कितनी है, 3 मीटर, और एलिवेशन हाइट कितनी हो गई इसकी, 12। तो जो नेक्स्ट आपकी फोर्थ स्टोरी है वो आपकी 3 की बची और एलिवेशन हाइट उसकी कितनी है, 15 तक है। अब यहां पर हम देखते हैं कि अगर थोड़ा सा कंडीशन चेंज करते हैं और हम स्टोरी को डिलीट करना भी देखते हैं कि कैसे हम डिलीट करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे। मैंने इसको रफ कर दिया।
ओके, अब एक काम करते हैं कि इसको स्टोरी नंबर फाइव को हम डिलीट कर देते हैं, तो राइट क्लिक करके आप डिलीट स्टोरी पे जाएंगे और फर्स्ट ऑप्शन को चूज कर लेंगे। तो ये सेकंड ऑप्शन को हम बाद में डिस्कस करेंगे नेक्स्ट लेक्चर्स में। तो ये स्टोरी नंबर थ्री फोर अपने बाय डिफॉल्ट आ गए आप, और इसको मैं थ्री को इस बार सिक्स ना करके सेवन कर देता हूं। तो सेवन करने के बाद में जो आपकी एलिवेशन है वो एलिवेशन की हाइट कितनी हो गई है, सिक्सटीन मीटर हो गई है, क्योंकि ये आपका सेवन है और ये आपका नाइन टू प्लस सेवन किया तो सिक्सटीन हो गया। अब स्टोरी नंबर फोर को आप डिवाइड करना है, तो स्टोरी नंबर फोर को जब डिवाइड करेंगे तो बाय डिफॉल्ट क्या आना चाहिए, बाय डिफॉल्ट आनी चाहिए वैल्यू three point five. Three point five मतलब three plus three equal to six plus three equal to nine, और जो एलिवेशन में आप ऐड करना चाहते हैं तो नाइन प्लस थ्री पॉइंट फाइव आपकी बाय डिफॉल्ट वहां पर शो होनी चाहिए। आप भले ही उसको चेंज करना चाहे तो कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, चेंज की एक कंडीशन भी समझ लेते हैं। मान लीजिए जो आपकी स्टोरी है वो सेवन मीटर की ये है, और इस सेवन मीटर की स्टोरी को आप ऐसे ब्रेक करना चाहते हैं कि जो फोर मीटर है वो ऊपर बच जाए और थ्री मीटर नीचे रह जाए, मतलब ये थ्री रह जाए और ये फोर मीटर चला जाए ऊपर। तो आप इसको कैसे ऐड, ऐड करोगे, जो एलिवेशन की हाइट है वो कितनी हो जाएगी अब नाइन प्लस थ्री, यानी टोटल आपकी हाइट हो जाएगी ट्वेल्व। और अगर आप इसका उल्टा करना चाहते हैं, मतलब कि थ्री इसको करना चाहते हैं और फोर नीचे वाले को करना चाहते हैं, तो फिर कितना हो जाएगा nine plus four equal to thirteen. लेकिन जो वैल्यू डिफॉल्ट है वो कितनी वहां पर शो करेगा, ट्वेल्व पॉइंट फाइव, यानी nine plus three point five equal to twelve point five. ये आपको वहां पर डिफॉल्ट वैल्यू शो करेगा, जिसको आपको डिलीट करके या तो थर्टीन करना है और या ट्वेल्व करना है अगर आपको ये कंडीशन चाहिए तो। तो हम देख लेते हैं, यहां पर देखिए इसको रफ कर लेते हैं। अब मैंने यहां पर क्या किया, देखो मैंने यहां पर जो स्टोरी फोर है उस पर राइट क्लिक किया। राइट क्लिक करने के बाद मैंने यहां पर Edit Story सेलेक्ट किया और Edit Story में मैंने कीप एग्जिस्टिंग स्टोरी एलिवेशन को सेलेक्ट किया। तो देखिए सेवन का हाफ कितना होता है, सेवन का हाफ होता है थ्री पॉइंट फाइव, तो टोटल डिस्टेंस होगी nine plus three point five equal to twelve point five. तो देखिए यहां पर शो कर रहा है ट्वेल्व पॉइंट फाइव। अब आपको क्या करना है, ये आपको करना है कि आपको फोर या थ्री के रेशियो में इसको ब्रेक करना है। तो मैंने यहां पर क्या कर दिया इसको, अगर मुझे नीचे थ्री रखना था तो मैंने आपको क्या बताया कि आपकी वैल्यू कितनी आनी चाहिए बारह, तो आप इसको ट्वेल्व कर दोगे, और अगर आपको फोर रखना होगा तो थर्टीन कर दोगे। तो मैंने इसको ओके कर दिया। ओके करने के बाद में अब देखिए यहां पर क्या दिखा रहा है कि आपकी थ्री मीटर की हाइट हो गई है और जो टोटल एलिवेशन है वो आपका ट्वेल्व है, फोर मीटर की हाइट हो गई है अगर आपका एलिवेशन सिक्सटीन है।